ओम शान्ति मन्सा वाचा कर्मना बरतन मांजना भी सेवा का महत्व है अगर आपने मन्सा सेवा की, आपने वाचा सेवा की, आपने कर्मना सेवा की, आपने बरतन मांजे सब में सेवा है और इन सब सेवाओं का महत्व है जितना भाशन करने वाला पद पालिता है उतना योग युक्त युक्ति युक्त स्थिती में स्थित रहकर बरतन मांजने वाला धी स्रेश्ट पद पा सकता है जो बरतन मांज रहा है वो योग युक्त है युक्ती युक्त है हर तरीके से वो अपनी सेवा कर रहा है दिल से सेवा कर रहा है तो चाहे कोई भाषन करने वाला है और एक बरतन मांज रहा है दोनों सेवा कर रहे हैं कोई ये न सोचे जो भाशन करता है उसको उजपद मिलता है और जो बरतन माजता है उसको कोई पद नहीं मिलता नहीं जो बरतन माजता है लेकिन वो योग युक्त है और युक्ती युक्त स्तिती से उसमें स्तित रहकर किसी को कभी कोई disturbance नहीं करता सदा योग-युक्त रहकर अपनी सेवा करता है वो बरतन माजने वाला भी स्रेष्ट पत्पा सकता है वे मुख से करता वे स्तिती से करता जो बरतन हो रहा है वो अपने स्तिती से बता रहा है कि योग यूग तो स्तिती क्या होती है वो मुख से बताता है कि बाबा क्या है वो अपने कर्मों से दिखा रहा है कि बाबा ने क्या सिखाया है तो सदा हर समय सेवा की वीधी के महत्व को जानकर महान बनो सेवा का महत्व होना चाहिए कि आप क्या सेवा कर रहे हैं उसका महत्व होना चाहिए आपको सेवा के महत्व को समझो और उससे महान बनो कोई भी सेवा का फल ना मिले यह हो यह नहीं सकता जब यह लिखा है कि हर सेवा का फल मिलता ही मिलता है तो आप यह कैसे सोच लेते हैं, किसे सिरफ भाशन करने वाला है, उसको ही पद मिलेगा, और बाकी सब को क्या मिलेगा, अगर कोई खाना बनाने वाला नहीं हो, बरतन मानने वाला नहीं हो, तो भाशन करने वाला अकेला कैसे सेवा कर लेगा, उसके पेट में कुछ नहीं होग देने वाला ही कोई नहीं होगा, लेने वाला ही कोई नहीं होगा, तो कैसे सेवा करेगा, गिती दिर्द कर लेगा, बताओ ना, आपको भोजन मिलता है, भोजन बनता भी तो है, भोजन बनाने वाला भोजन बनाए नहीं, बताओ, तो वैं मुख से सेवा करता जो भाशन करता है और वैं जो बरतन मांज रहा है वो स्तिती से करता है तो सदा हर समय सेवा की विधी के महत्वों को जानकर महान बनो कोई भी सेवा कफल ना मिले यह हो नहीं सकता लेकिन सच्ची दिल पर साइव राजी होता है कोई ये सोचे मैं तो बहुत सेवा करती हूं मैं तो दिन राज सुबे शाम सेवा करती हूं लेकिन उसमें एहम भाव बोद है मैं पन बोद है तो वो सेवा क्या सेवा है वो मैं ही उसकी सेवा को खतम कर दी जाती है क्यों उसके मैं को सांत वना कोई देने वाला ही नहीं है तो उसको नाम मानशान मिलता नहीं थोड़े दिन करेगी फिर वैसी की वैसी फिर थोड़े दिन करेगी फिर वैसी की वैसी ऐसी आत्माई वीगन रूप भी पहुच जाता बनती हैं कारण क्योंकि उनकी मैं ही शांत न आपने किया तो आपको मिला। सनी है। उसने चांस दिया कि आप पल पा सके। इसलिए का सच्चे दिल पर साहिब राजी होता है। जिसके ओपर दाता राजी, वर दाता राजी, उसको क्या कमी रहेगी। Om Shanti